हाई हेलो सच्चिकल मैं ओल लियो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब मैं हूँ शिल्पा सूरी और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है इन इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि आप होटेल जैसे सिर्का प्याज घर पर कैसे बना सकते हैं फ्रेंड्स इससे ब प्याज चाहिए हमें ज्यादा बड़े साइस के प्याज नहीं लेने हैं और इसे ऐसे कट लगा लेना है ताकि जो हम इसमें सिर्का एड करेंगे वो इसके अंदर अच्छी तरह से अब्सरब हो जाए सारे प्याज को ऐसे कट लगा कर रख लीजिए कुछ इस तरह से फ्रे नानी थोड़ा सा नमक, शूगर चाहिए यानि की चीनी, बीटुड चाहिए ये देखिये मैंने बीटुड को कट करके रख लिया है इसके लावा फ्रेंड्स मुझे आपनी पें लिया हैं विनेगर यानि सिर्का और एक खाली कंटेनर आपके पास कोई भी खाली डिब़ा ह तो आप उसमें इसे बनाकर इसे स्टोर करके रख सकते हैं आप इसे 15 डेस 20 डेस के लिए अब बनाकर रख सकते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले गिलास पानी को हमें घरम करना है यह देखिए पानी में थोड़ा सा उबाल आ चुक है अब इसमें हमने नमक एड़ करना है आदा चमच मैंने इसमें नमक एड़ किया है अब मुझे इसमें काली मिर्च एड़ करनी है थोड़ी से ही काली मिर्च मैंने इसमें एड़ किया जस्ट फ्लेवर के लिए इसको अच्छी तरह से बॉइलों ने दीजिए ये देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है अब जो आपने खाली डिबा लिया है इसे बनाने के लिए इसमें सारे प्याज को डाल दीजिए ये देखिए इसमें उबाल आ गया अब इसे हम चान लेंगे इस पानी को हमने चान लेना है और इसे थोड़े देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए अब हमें सिर्का लेना है यह देखिए थोड़ा सा मैंने यहां पर सिर्का लिया और इस सिर्के को हमने प्याज में एड़ कर देना है और जो हमने यह बीट रूट का एक जूस बनाया है इसको भी हमने इसमें डाल देना है और इसे आप अब आप ओवरनाइट छोड़ दीजिए एक रात के लिए आप इसे ऐसे ही अच्छी तरह से हिला के छोड़ दीजिए और अगले दिन टेस्टी होटेल जैसे सिर्का प्याज खाईए तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीस मे जा सिर्का हूभ तरह सिर्का तरह सिर्का के लिए गवरोगी झायाल आपिए